बारा बज़े के बाद या एक बज़े के बाद या दो बज़े के बाद या चार बज़े के बाद किसी भी वक्त आख खुल जा और बिरियानी खाने का मन हो रहा हो है तो आप इस्टेशन डोड आजाए सीधा तो अभी में मौजूद हूं, इस्टेशन रोड पर और फिर साड़े बारा और यहां पर एक विरियानी जो है, वह बहुत जादा मशूर है इस विरियानी की खास बात यह हमने सुनिए कि यह स्रिफ रात में मिलती है और यह सारी रात मिलती है अब देख लो आज हमने तीन बंदें हो रहे की प्लेट लिए बिरिया ने की अब कमिट नहीं करना के कितना खाओ अब अब लेकिता रहरें तो हम अबने पैसे देखे खा रहें बाई आपने पैसे देखें कहारें वहाई पैसे हम उनको वापस दे जें जिनकी अमानात होती है और ये बंदा पीशे हमारी बातों का फाइदा उठाकर सारी बिर्यानी कहा जाए गा इससे पहले के सारी बढ़ता हूं बिसमिल्हा इस टाइम पर ऐसी बिज्यानी मिलना और जो इसका जाइका है बहुत अच्छा है इस टाइम के असाफ से और जगा के असाफ से बहुत अच्छी चीज है मेरा फिवरिट कोर्मा रोटी दागा है बिजाने नहीं कोई इसके लिए भी विडियो अब अब भी बिज्यानी खाली आपको तस्टे और सरड़े को मिलेगी बागी पूरे अफते आपको चिकन बिर्यानी मिलेगी है वह इतनी अच्छी नहीं होती है हमने भी ट्राय करें लेकिन मज़ा नहीं आया इसलिए हमने सोचा कि हम थाजड़े के दिन रेड़े के आएं इस बिर्यानी की मुझे एक बात अच्छी यह लगी है के हैदराबाद में काफी जगा बिर्यानी है लेकिन बीफ जो है ना वह जादा सही से गलावा नहीं होता अक्सर जगाओं का लेकिन इसका इस वक्त सहीए देखें आज की डेट और आज की टाइम के हिसाब से मैं आप जो बी हम अपनी वीडियो में रिव्यूज देते हैं वो पर्सटनल अपीनियन होते हैं मेरा अलग पर्सनल अपीनियन होगा इसका अलग होगा आपका अलग हो अब यह नहीं कि जो मैंने कह दिया वह पत्थर पर लकीर बन गए जो मुझे अच्छा लगा वह आपको भी जालाएं पर आगे चलते हैं